हाथसे की, हातरस हाथसे के मुख्य आरोपी देव प्रकाश मधुकर को कौट ने 14 दिन की न्याएक हिरासत में भीजा है यहाँ सत्संग के बाद भगी जो भगदर मची उसमें 121 लोगों की जान चली गई जान्च में ये बात सामने आए कि दिल्ली में मधुकर अपने एक रिष्टदार के घर पर रुका हुआ है और फिर दिल्ली सिस्की गिरफतारी हुए फरारी के दौरान वो कुछ सेवादारों के संपर्क में भी रहा है जिन लोगों ने फरारी के दौरान मधुकर की मदद की थी पुलिस उनकी भी जान्च कर रही है मधुकर के उपर एक रिष्टदा इनाम घोशिक्ता जो पुलिस की गिरफत में है तो आपको बता देते हैं यह एहम गिरफतारी कही जाएगी क्योंकि यह भुले बाबा और सूरचपाल का मुख्य अनुयाई है जिसके कंट्रोल में ही जिस दिन सत्संग हुआ हात्रस में सारी चीजें थी और इसलिए इस शक्स की गिरफतारी बहुत जरूरी थी दिल्ली से शक्स की गिरफतारी हो चुकी है लगातारी से पूश्टाच की गई है और अब न्याई की रासर में भीजा गया है 14 दिन की न्याई की रासर में देव प्रकाश मदुकर को भीज दिया गया है मुख्यारों भी बनाया गया है देव प्रकाश मदुकर अब उन्हें लोगों की भी तलाश की जा रही है जिन लोगों ने देप्रकाश मदुकर की मदद की है इसके संपर्क में रहे हैं इसका मतलब यह है कि अभी कुछ और लोगों की गिरफ्तारी होना तरह है हादर साथ से को लेकर पुलिस ने आयोजिकों पर गंभीर आरूप लगाए है पुलिस के मताबिक आयोजिकों ने नियमों का उलंगन किया है और बेकावू भीड को संभालने की कोशिश नहीं की है पुलिस को शुरुवाती पूश्टाश में पता चला है कि देवप्रकाश मधुकर ही बाबा साकार हरी के कारिक्रमों को आयोजित करवाता था इन कारिक्रमों के लिए फंड्स भी इखटा किये जाते थे SP ने ये भी कहा है कि मुख्यारूपी मधुकर के पॉलिटिकल कनेक्शन भी हैं जिनकी जांच की जा रही है किस पार्टी ने कितना फंड दिया है इसकी भी जांच होगी पुलिस अब जांच में इंकम टाक्स विभाग की भी मदद ले रही है इस घटना के मुख्यारूपी देव प्रकाश मधुकर की गिरफ्तारी हेतु तमाम प्रयास विफन होने के परश्चात अपर पुलिस महने देशक आगरा जों आगरा द्वारा दिनांग 4-7-2024 को एक लाग रुपे का इनाम होशित किया गया था पुप्त अभ्यूप देव प्रकाश मधुकर को हाथ्रस की जन्वधिय एसोजी द्वारा कल दिनांग 5-7-2024 को देशाम नजबपन दिल्दी से गिरफ्तार कर लिया गया है तथा ठाना सिकंदारा पुड़ी द्वारा आज दिनांग 6-7-2424 को अभ्यूप राम प्रकाश साखिर को कैलाश कैलोरा चौराहा से तथा अभ्यूप संजु यादर को गौपाल को कच्वरी सिकंदाराओं से गिरफ्तार कर लिया गया है और आगे बरत्या को बताएं कि भोले बाबा के रहसे लोग पर भी अब धीरे धीरे सवाल उठ रहे हैं और परदा उठ रहा है अब परताल में ये बात सामने आ रही है कि नाराएंट साकार हरी और भोले बाबा के पंडाल में पहुंचने तक सुरक्षा के कड़े इंतजाम होते थे बोले बाबा की खुद की नीजी सेना भी थी जो बाबा की सुरक्षा के साथ कारिक्रम की विवस्था भी देखती थी सीमा पर सुरक्षा बल में तैनात सेवा की तरह से बाबा भी प्लाटून कमांडर की टुकुडियां तैनात किया करता था पंडाल में प्रवचन के दौरान जल सेवा की एक अलग तुकडी थी यूजेटीन की परताल में चौकाने वाली चीज़े सामने आई है ऐसे दस्ताविज दिखाएंगे जो की बाबा से जुड़े हुए हैं जो यहीं कथाके पास में पाई गए हैं मैं आपको दिखाऊँगा आप देख सकते हैं कि ये एक कार्ड है जिस पर जल सेवा लिखा vid ये कार्ड पुश्पा का है जो की बतुरा की रहने बाली हैं यह नारहएनी सेना केено 18 से जोड़ी हुई महिला है और भी मैं आपको एहें एहम काड दकhाएंगा जो बाबा की सेना में रहते थे यह आप देख सकते हैं यह काड है जिसपर लिखा हुआ है सुरक्षा सेना यह बाबाकी सुरक्षा सेवा का कार्ड है जो जलकी सेवा कारिक्रम में आए जितने भी भक्त थे जो आवा के प्रवचन सुनने आते थे उनके उनकी सेवा में लगे हुए जो भी लोग थे उनको बकाइदा कार्ड बनाए जाते थे सेवादार है इनकी जल सेवा है सीला देवी है इमा देवी है इन मे ऐसे तमाम लोगों की इस दरदनाग दोगटना में मौत हो गई है। ऐसे तमाम एक्स्क्लूसिफ तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। सुमिष्यर्मा, न्यूजेटिन, हात्रस। और यह आगी बरते आपको बताते हैं नारायन हरी उर्फ भूले बाबा का सिहासन आपको दिखाएंगे जिस पर बैट कर भूले बाबा खुद को भगवान मानने लगा था। बाबा दावा करता था कि उसमें इश्वरिये और देविये शक्तियां हैं। चान्दी जड़े इस सिहासन पर किसी को भी बैटने की इजाज़त नहीं थी। वो सिंघासन टीवी पे पहली बार और आप देखेंगे सिंघासन को इसी सिंघासन पर बैट के पिछले दस वर्षों से बाबा भोले जो सूरचपाल है वो यहाँ पे कुरसी पर बैट के बाबा भोले बन जाता है नाराण साकार हरी बन जाता है और यहीं से लाखों लोगो को प्रवचन देता है फिलाल इस समय हम सिकंद्रा राउ में मौझूद है और जब ये प्रवचन चल लाता जब उसके बाद भगदल मची उस दौरान भी बाबा इसी सिंगहासन पर बैट के प्रवचन दे रहा था और आप मैं कैमरा मैंन से कहूंगा नरेजी से वो आपको दि संग में जाय करता था वहाँ पर इसको ले जाय करता था फिलाल बताय जा रहा है कि ये बदाईयों से आया है और ये जो पीछे आप टेंट भी देख पा रहे हैं ये बदाईयों से आये तमाम बेवस्ता बदाईयों से की गई थी बदाईयों का टेंट आया था बदाईयों धर्दनाक मौत हो जाती तो लगातार या सवाल भी पूछा जारा है वेवस्था पक्त को से महाँ सवाल पूछा जारा है साथी बाबा से महाँ सब्सक्त का जिम्मदार कौन है कामर मेंन नरेश के साथ हिमाचु शुक्ला न्यूस जेटीन हातरस